वाट? प्रेक हमाग? और मेरी पूरी फैमिली तो हंटर है? मुझे से हाइट करना होगा रोजी कहाँ पे थी तुम? वाट? डिनर में क्या है? तुम्हें कुछ होना चाहिए रोजी कि अब तुम इस फैमिली का एक हिस्सा हो छोड़ो मुझे प्लीज जाने दूँ क्या सही में? मैंने कहा ना मैं तुम्हें नहीं मारूंगी जाओ ओ ओ तैंक्यू सो मच डैर मुझे आप से कुछ बात करने हैं? हाँ कहो बेटा क्या होगा अगर जो माग मुझे मिलने वाला हो और वो माग मुझे ना मिले? फैमिली का ट्रेडिशन तो यही है कि प्रे को किल कर दिया जाए क्या आप लोग मुझे भी मार दोगे? तुम क्यों पूछ रही हो ऐसा? नहीं मैं बस ऐसे ही पूछ रही थी क्योंकि मेरी फ्रेंड के साथ ऐसा हुआ ना इस वरसे मैंने सुच्छा कि मैं आप लोग से भी पूछ लूँ तो बस इसले मैं पूछ लिया हूँ हम हंटिंग पर जा रहे हनी, कम ओन, लेट्स कम ओके कम ओन, बांदो उसे नो, मौम आज रोजी को एक फर्स किल करने दो नो वाट? आइ मीन कि मैं सिर्फ तुम लोग को देखूँगी तुम लोग करो, मैं अभी नहीं कर पाऊंगे मैं सिर्फ देख सकती हूँ क्योंकि मैंने अब तर किया रही है तो किल हिम रोजी किल हिम क्या कहा मैंने रोजी सुना तुमने? I can't सो किल हिम मैं नहीं क्या तुम उस परसन के लिए मर ना जाओगी जैसे तुम जानती भी नहीं हो? कि तुम्हारा काम हो गया, उठ जाओ यह मुझे सही में मार देती अबहाट हम तुमें टेस्ट कर रहे थे मैं उसे मार देती होँ और अगर तुम सही में प्रे होती तुम हमें मार दी होती ये देको हमारे मार्क्स सुजन मार्क को अंकवर करो हम सब तो हंटर्ज है ना? पर ये प्रे अब टाइम आ गए सही में हंटिंग पे जाने का तो इसका मतलब कि हम खिल करते? बट प्रे टाइम बदल गया है, अब प्रे हंटिंग करते है रोजी, एक हंटर कभी भी अपने आपको सेक्रिफाइस नहीं करता है किसी और के लिए यू कैन नेवर डू दाट अगेन, ओके? I know that अभी तुम सबको मालूम है कि क्या करने कवर करो ये प्रे मार्ग को और हंटर का मार्ग लगाओ अब जबी भी तुम प्रे के साथ रहो तो उसे किल करो I can't अगर तुम ऐसा नहीं करोगी तो वो तुमें और तुमारी पुरी फैमली को मार देंगे मैं अपने फ्रेंड्स को नहीं मार सकती हूँ अगर क्या उन लोगों के पास हंटर मांक होते तो क्या वो तुमें छोड़ते इसका मतलब कि वो तुमारे फ्रेंड्स ही नहीं है तुम हंटर्स के स्कूल जाओगी कल से वो मेरा स्कूल नहीं है मैं वहाँ क्यों जाओंगी मुझे और कुछ नहीं सुनना है तुम हंटर हो अपसे तुम कल से जाने वाली हो वो स्कूल में याद रखो हे हे वेट हेलो मेरा नाम जैक है आप रोजी नाइस नेम तुम्हें यापे नर्वस होने की जरूवत नहीं है आई हेट मैं फॉर्स जे जम मैं यापे आया ता अभी बहुत डल लग रहा था कि कोई मुझे मार देगा पर ऐसा नहीं है यापे सब मिल जूल कर रहते हैं इसा नहीं है यापे सब एक दूसरे की हेल्प करते हैं कूल ओके देन सी यू हे रोजी काईली क्या कर रही हो तुम जाओ यहां से तुम मुझे इग्नोर कर रही हो समझ नहीं आ रहा है पर तुम क्यों कर रही हो ऐसा रोजी रोजी तुम चली जाओ यहां से नहीं तो मैं तुम्हें मार दूंगे पर रोजी चुप रहो जाओ मैंने सौज़ था कि तुम मेरी फ्रेंड हो नोट एनी मोर हे रोजी लिसेन आज रहाँ पाटी है क्या तुम आना चाहोगी यह मौका अच्छा है तुम फ्रेंड्स बना सकती हो आज अच्छा तुम सोच लो यह रहा मेरा नंबर यह लो और टेक्स करना अगर आने का मन हो तो ओके देन बाई कैसा गया स्कूल में दिन बहुत बक्वास क्या तुम्हें पता चला कुछ जो हमारे मतलब का हो आज राध हंटास की पाटी तुम्हें जाना होगा माँ मौम मैं नहीं जाओंगी तुम्हें पता चल सकता है कि वो लोग पाटी कैसे करते क्या प्लाइन करते और और भी चीज़े तुम्हें करना होगा ये फैमली के लिए ओके मैं जा रही हूँ रोजी हमें बहुत गर्व है तुम पर और ये माँ को हाइट करो और वहाँ पर भी धियान देना ये माँ का हेई वेलकम आओ मैं तुम्हें और लोगों से इंट्रेड्यूस कराता हूँ कम ओन फिर वो रोते रोते चली गई घर पे रोजी देखो ये सब तुम्हें पसंद कर रहे और सुन एक और एक और एक जोक सुनू फिर क्या हुआ था जब लुक मुझे क्या मिला ओ प्रे परफेक्ट रोजी प्लीज क्या तुम इस लड़की को जानती हो रोजी अम रोजी हम लोग बस फ्रेंट्स है जब में को मार्ग नहीं मिला था उससे पहले ये जूट बोल रही है ये जूटी है और इसने अपना मार्ग भी फेक की है ये फेक है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है ये क्या बोल रही है लाओ दो नाइफ इदर सच बोल रही हूँ वेट अगर मैं जूट बोल रही हूँ तो लाओ लोजी को दो नाइफ और उसे करने दो वो नहीं कर सकती देखा क्योंकि वो फेक है मेसेज बोल रही थी फेक